नमस्ते दोस्तों, आपका अपने YouTube channel study 2+2 में आपका हार्दिक स्वागत है। आज का ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम जेपी के कुछ, जेके के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को कवर करने वाले हैं, जो कि आगामी आने वाली परीक्षाओं में आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना ये वीडियो। ये देखिए, पहले क्वेश्चन देखिए कितना इंपॉर्टेंट लिया गया है। पहला क्वेश्चन देखिए, देखिए लिखा हुआ है कि गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है, तो गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में स्थित है। देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इंडिया गेट कहाँ स्थित है, तो इंडिया गेट देखिए इंडिया गेट नई दिल्ली में स्थित है। और वहीं अगर क्वेश्चन ये पूछा जाता है गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ पर है, तो गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में है और इंडिया गेट नई दिल्ली में है। ठीक है, कंफ्यूज मत होना बिल्कुल भी। अगला क्वेश्चन देखिए, ताजमहल कहाँ स्थित है, तो ताजमहल आगरा उत्तर प्रदेश में स्थित है। ठीक है, उत्तर प्रदेश के आगरा में स्थित है ताजमहल। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन देखिए कितने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं सभी। देखिए आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी, तो आज़ाद हिंद फौज की स्थापना सिंगापुर में की गई थी। तो कभी कभी ये भी पूछ लिया जाता है कि आज़ाद हिंद फौज की स्थापना किसने की थी, तो आज़ाद हिंद फौज की स्थापना सुभाष चंद्र बोस ने की थी। कहाँ की थी, सिंगापुर में की थी। अगला क्वेश्चन देखिए, शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है, तो शिक्षक दिवस जो आपका पाँच सितंबर को मनाया जाता है। ठीक है ना, अच्छा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये देखिए अगला क्वेश्चन, खेल दिवस कब मनाया जाता है, देखिए खेल दिवस उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। ठीक है, उन्नीस उनतीस अगस्त को। देखिए ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन देखिए, ये देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसके जन्म दिवस के खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। देखिए किसके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो देखिए मेजर ध्यानचंद। देखिए इसे एक लिखने में मिस्टेक हुई है, तो मेजर ध्यानचंद इसका सही आंसर होगा। ठीक है, मेजर ध्यानचंद जो हमारे हॉकी के महान खिलाड़ी है ना मेजर ध्यानचंद, उनके जन्मदिन के रूप में खेल दिवस मनाया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है, तो पाँच जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, करो का करो या मरो का नारा किसने दिया था, तो करो या मरो का नारा महात्मा गांधी ने दिया था। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में बार बार रिपीट भी होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए हमारा अगले क्वेश्चन देखिए, हर एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसमें। देखिए जय हिंद का नारा किसने दिया था, तो जय हिंद का नारा जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया था, जय हिंद का नारा नारा। ठीक है, देखिए कभी कभी एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है, लेकिन बहुत ही डीपली क्वेश्चन पूछा जाता है कि नेता सुभाष चंद्र बोस जी को नेताजी नाम किसने दिया था, तो नेताजी नाम जो है ना ये हिटलर ने दिया था, हिटलर ने। ठीक है, नेताजी को, सुभाष चंद्र बोस जी को नेताजी नाम जो है वो हिटलर ने दिया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए दिल्ली चलो का नारा किसने दिया है, तो दिल्ली चलो का नारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया है। जय हिंद का नारा और दिल्ली चलो का नारा। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में पूछे जाते हैं ये क्वेश्चन। ठीक है, अगले क्वेश्चन देखते हैं।
हाँ हाँ ये देखिए अगले क्वेश्चन देखिए, देखिए ये देखिए कितने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसने अपने विजय के उपलब्ध में वित्तोड़ यानी कि तोड़ नहीं, ये आपका चित्तौड़गढ़ में है। देखिए किसने अपने विजय के स्तंभ को चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ के निर्माण में करवाया था। देखिए विजय स्तंभ के निर्माण में करवाया था तो राणा कुंभा ने करवाया था। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राणा कुंभा, नाम याद रखिएगा, राणा कुंभा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये देखिए अगला क्वेश्चन, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना जो है कुमार गुप्त ने की थी। देखिए अच्छा क्वेश्चन है, कुमार गुप्त ने की थी नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये देखिए अगला क्वेश्चन, जगन्नाथ मंदिर किस राज्य में है? तो जगन्नाथ मंदिर जो है उड़ीसा राज्य में है। कौन सा मंदिर है? पुरी, ठीक है, पुरी का जगन्नाथ मंदिर जो है वो उड़ीसा राज्य में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए ये वाले भी। तराई, तराई का प्रथम युद्ध किस किस के बीच और कब हुआ था? देखिए तराई का जो है, तराइन का जो है प्रथम युद्ध कब, किस किस के बीच और कहाँ हुआ था, ये हमें बताना है। तो देखिए ये देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए ये वाला। तो तराई का जो युद्ध है ना पृथ्वीराज चौहान में मोहम्मद गोरी के बीच ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा। तराइन का जो प्रथम युद्ध था वो मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में उन्नीस सौ ग्यारह में हुआ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये देखिए शून्य की खोज किसने की? तो शून्य की खोज जो आर्यभट्ट ने की थी। देखिए आर्य भैया आर्यभट्ट है, ठीक है, आर्यभट्ट ने की थी। देखिए शून्य की खोज जो है ना वो भारत में की गई, शून्य का आविष्कार जो है वो भारत में किया गया था, तो किसने किया था? आर्यभट्ट ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाँ हाँ ये देखिए, देखिए हाँ, देखिए, कितने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सिकंदर किसका शिष्य था? देखिए सिकंदर जो है वो अरस्तु का शिष्य था, ठीक है। सिकंदर एग्जाम में पूछा जाता है क्वेश्चन। अगला देखते हैं, सिकंदर का सेनापति कौन था? तो सिकंदर का सेनापति था सेल्यूकस निकोटर, ठीक है। सेल्यूकस निकोटर जो है से, आ, सिकंदर का सेनापति था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, गुप्त वंश के संस्थापक कौन था? तो गुप्त वंश के जो संस्थापक थे वो श्रीगुप्त थे, ठीक है। श्रीगुप्त एग्जाम में पूछा जाता है ये, ठीक है, संस्थापक से रिलेटेड क्वेश्चन, ठीक है, याद कर लीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखिए कुंभ के मेले का शुभारंभ किसने किया? देखिए कुंभ के जो मेले का शुभारंभ जो है किसने किया है? तो कुंभ के मेले का जो शुभारंभ है ना हर्षवर्धन ने किया है, ठीक है, हर्षवर्धन। देखिए एक क्वेश्चन मैं आपसे पुटअप करना चाहता हूँ कि कुंभ का मेला जो है कितने वर्ष बाद भरा जाता है, ठीक है। तो आप ये आंसर कमेंट कीजिएगा, ठीक है, और अपना आंसर जो है दीजिएगा मुझे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं। देखिए ये वाला, इसमें लिखा है कि आ, किसी एक स्थान पर कुंभ का मेला कितने वर्ष के बाद होता है? देखिए मैंने ये आपका आंसर बता दिया, ठीक है। देखिए किसी एक स्थान पर देखिए बारह हर, हर, हर बारह साल में जो है कुंभ का मेला भरा जाता है, ठीक है, हर बारह साल में, ठीक है। और कहाँ कहाँ भरा जाता है ये भी देख लेते हैं। ये देखिए इसमें लिखा है कि भारत के कितने स्थानों पर कुंभ का मेला भरा जाता है, ठीक है। तो भारत के चार स्थानों पर जो है कुंभ का मेला भरा जाता है। वे चार स्थान कौन कौन से हैं आइए इन्हें भी जान लेते हैं। ये देखिए चार स्थान देखिए, सबसे पहले है आपका गंगा, जो कि गंगा नदी जो कि इलाहाबाद में भरा जाता है। दूसरा भरा जाता है गंगा यमुना का संगम पर भरा जाता है, जो कि आपके देखिए यहाँ पर जो है ना गंगा यमुना का जहाँ संगम होता है ना, हम वहाँ पर इलाहाबाद में भरा जाता है, ठीक है। दूसरा आपका उज्जैन, उज्जैन में कहाँ पर है, जो क्षिप्रा नदी है ना उज्जैन में, वो वहाँ पर भरा जाता है, ठीक है, उज्जैन में ही। उज्जैन, अगर हम उज्जैन की बात करें तो देखिए नादिन वो गोदावरी देखिए नासिक में, ठीक है, नासिक गोदावरी नासिक में भी देखिए भरा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखिए अजंता की गुफा में चित्रकारी किस धर्म से संबंधित है? देखिए अजंता की जो हमारी गुफाएं हैं, ठीक है, उनकी जो चित्र, उनके अंदर जो चित्रकारी है वो किस धर्म से संबंधित है हमें बताना। यहाँ देखते हैं तो हमारा आंसर हो जाएगा बौद्ध धर्म से संबंधित है, ठीक है, बौद्ध धर्म से, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक थोड़े से थोड़े लॉन्ग क्वेश्चन है, ठीक है, इस तरह से थोड़ा इधर उधर करना पड़ रहा है। तेलंगाना राज्य की राजधानी कौन सी थी? देखिए तेलंगाना राज्य की राज्य की जो स्थानीय है वो हैदराबाद है, ठीक है। तेलंगाना राज्य की राजधानी जो है हैदराबाद है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अगला देखिए ये वाला क्वेश्चन देखते हैं, हाँ ये देखिए अच्छा क्वेश्चन ये वाला, कौन सा नगर अकेले दस वर्ष तक तेलंगाना और आंध्र प्रदेश दोनों राज्य नहीं दोनों राज्य की राजधानी रहेगा? देखिए तेलंगाना और आंध्र प्रदेश दोनों ही राज्यों की राजधानी रहेगा आपका हैदराबाद, ठीक है। देखिए हैदराबाद ही रहेगा, ठीक है। ये आपका दस वर्ष तक रहेगा, ठीक है, दस वर्ष तक। ये भी पूछा जाता है तो कितने वर्ष तक रहेगा, तो दस वर्ष तक रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए लिखा ना दस वर्ष तक। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए भारत में कितने पिन कोड जोन है? देखिए भारत में जो है नाइन पिन कोड जोन है, नाइन, देखिए ठीक है, ध्यान दीजिएगा, नाइन पिन कोड जोन है, ठीक है, भारत में। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में डाक सूचकांक प्रणाली, देखिए डाक सूचकांक प्रणाली जैसे पिन कोड प्रणाली हम जो है कहते हैं, वो कब आ, उसका जो है शुभारंभ कब हुआ था? तो उसका शुभारंभ जो है उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में हुआ था, ठीक है, उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में हुआ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये वाला देखिए, भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक उपक्रम कौन सा है? तो भारतीय रेल, ठीक है, भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक उपकरण है तो वो भारतीय रेल है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसे देख लेते हैं। देखिए भारत और पाकिस्तान के बीच चलने वाली रेलगाड़ी का कौन रेलगाड़ी कौन सी है? देखिए भारत और पाकिस्तान के बीच जो रेलगाड़ी चलती है उसका नाम है समझौता। एक तो है दो, दो रेलगाड़ियाँ चलती हैं, एक तो है समझौता और दूसरी है थार एक्सप्रेस, ठीक है, समझौता और थार एक्सप्रेस जो कि भारत और पाकिस्तान के बीच चलती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ ये देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए भारत में प्रथम विद्युत रेल कब चलाई गई थी? तो भारत में प्रथम विद्युत रेल जो है वो 1925 में चलाई गई थी, उसका नाम वैकन क्वीन था। देखिए वैकन क्वीन है इसका नाम, देखिए क्वीन नहीं है क्वीन है, क्वीन, क्वीन माने रानी होता है ना, तो वैकन क्वीन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये देखिए हमारा अगला क्वेश्चन, भारत में कुल भारत में कुल रेल मार्ग की लंबाई कितनी है? भारत में जो कुल रे, रेल क्षेत्र जो है जहाँ पर लाइनें बिछी हुई है, रेल का जो जाल है वो कितना है? तो, तो वो है आपका वो आपका जो है तिरसठ हज़ार नौ सौ बहत्तर किलोमीटर, देखिए तिरसठ हज़ार नौ सौ बहत्तर किलोमीटर तक जो है रेल लाइन फैली हुई है, ठीक है। ये अभी भी आगे भी और इसका विस्तार हो रहा है धीरे धीरे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए हमारा क्वेश्चन, भारत की सबसे लंबी रेल सुरंग कौन सी है? देखिए भारत की जो सबसे लंबी रेल सुरंग है उसका नाम है पीर पंचाल सुरंग, जो कि जम्मू एवं कश्मीर में स्थित है, ठीक है, जम्मू एवं कश्मीर में, ठीक है। देखिए दोस्तों इस वीडियो में हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को कवर कर लिया है। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे इस वीडियो को लाइक तथा इसे अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी कर दीजिएगा, ठीक है। और हमारा एक यूट्यूब चैनल है study, study two plus two को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा तथा अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। ठीक है, चलते हैं और जल्दी मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो और अच्छे अच्छे क्वेश्चनों के साथ।